हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी लोग आज पेपर दे के आए हो o level का m4r5.1 का, तो आइए समय न गंवाते हुए हर एक आंसर पे यहाँ पे फोकस करेंगे और मिलाते हैं कि कितना आंसर आपका कंप्लीट रूप से सही हुआ है। मिलाने के बाद कमेंट बॉक्स में आप बताना नहीं भूलिएगा कि आपका कितना सही आंसर हुआ है। तो आइए समय न गंवाते हुए फटाफट यहाँ पे हम क्वेश्चन को चेक करते हैं और कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन आप अटेंड किए हैं ये यहाँ पे आप ज़रूर मुझे बताइएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आइए चेक करते हैं। पहला यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे प्रोटोकॉल पूछ रहा है, तो पहले का आपको आंसर यहाँ पे मिल जाएगा, फटाफट यहाँ पे मिलाइएगा। पहला आपका हो जाएगा बी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम फोकस करेंगे क्वेश्चन नंबर टू का। देखिए क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे पूछ रहा है कि embedded C is, embedded C आपका क्या है, तो आपको बेहतर पता होना चाहिए। इसका आंसर आपका क्या है, सबसेट ऑफ ट्रेडिशनल सी। ठीक है, अब यहाँ पे अगर क्वेश्चन नंबर थ्री की यहाँ पे बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे हम चेक करेंगे फटाफट, और क्वेश्चन नंबर थ्री आप यहाँ पे देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए आपको क्या मिल रहा है कि यहाँ पे आपका रहेगा during embedded designing which design consider considered both hardware and software. यहाँ पे दोनों के लिए जो आपका इस्तेमाल किया जाएगा वो आपका सी वाला ऑप्शन सही रहेगा, मतलब प्लेटफॉर्म बेस्ड यहाँ पे डिज़ाइन जो होगा वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों के लिए आपका इस्तेमाल किया जाएगा। अगला क्वेश्चन पे यहाँ पे अगर हम फोकस करेंगे तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आपका फोर। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर यहाँ पे बात करेंगे, देखिए एस सी जीरो फाइव ब्लूटूथ जो आपका यूज़ होता है वो आपका फुल डुप्लेक्स होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम फोकस करेंगे पांचवा जो रहेगा वो पांचवें का आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए दरअसल यहाँ पे पूछ रहा है सेंसर, यहाँ पे आपका जो पूछ रहा है वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सेंसर का यहाँ पे, तो ये पूछ रहा है सेंसिटिविटी आपका, मतलब सी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे आप अगर हम फोकस करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर यहाँ पे बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स जो पूछ रहा है कि which of the following is use to upload the Arduino sketch to the board. Question number six का यहाँ पे देखिए दरअसल ये आपका कंप्लीट पूरा जो ऑप्शन दे रहा है वो आपका नियर अबाउट ये हो सकता है कि आपका सी पाइथन नियर अबाउट आपका ये सही माना जा सकता है। अगले क्वेश्चन पे यहाँ पे हम फोकस करेंगे question number seven. Question number seven का देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन क्या देखने के लिए मिल जाएगा कि यहाँ पे दरअसल which of the following process is use to keep track of users activity को यहाँ पे ट्रैक करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका बी वाला जो रहेगा वो ऑप्शन वो सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे यहाँ पे अगर हम फोकस करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर एट का, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट जो यहाँ पे पूछ रहा है वो क्या है, तो क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पे दरअसल जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए these applications take data और input from various device and convert it into, यहाँ पे क्या रहेगा आपके ह्यूमन एनालिसिस के लिए जो आपका इस्तेमाल किया जाएगा वो आठवें का आपका रियल टाइम एनालिसिस इस्तेमाल होगा। ठीक है ना, इसका ऑप्शन ए वाला जो रहेगा वो करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन पे यहाँ पे हम फोकस करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पे हम देखिए फटाफट यहाँ पे मिलाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन का जो रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पे देखिए दरअसल ये पूछ रहा है आपका कि the actuator use in IoT applications are, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका क्या रहेगा, नाइन्थ का जो आपका हो जाएगा वो डी वाला ऑप्शन सही होगा, क्योंकि एक्यूरेटर जो इस्तेमाल किया जाएगा वो रिले, सर्वर मोटर और डीसी मोटर में भी आपका यूज़ होता है, इसलिए आपका नाइन्थ का जो रहेगा वो डी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही होगा। अगले क्वेश्चन पे अगर यहाँ पे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन का, तो क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन में मिल जाएगा which of the following is use to capture data from the physical world in IoT devices. मतलब क्या जो रहेगा फिजिकल, तो यहाँ पे क्या सिंपल सी चीज़ है, सेंसर यहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा जो फिजिकल वर्ल्ड से डेटा को क्या करता है, कैप्चर करने में मदद करता है। तो यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगर इलेवन की मैं बात करूँगा तो यहाँ पे देखिए बहुत ही ईजी वाला है क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो इलेवन की अगर यहाँ पे देखिए हम बात करेंगे तो इसमें देखिए आपका क्या पूछ रहा है, which one is the most discuss challenge in IoT. तो इसमें से आपका क्या हो जाएगा, इलेवंथ का आपको मिल जाएगा बी वाला, मतलब सिक्योरिटी क्या है, बहुत बड़ा चैलेंज है आपके आईओटी सिस्टम में, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे यहाँ पे अगर हम फोकस करेंगे तो अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे देखिए द आईओटी नेटवर्क, ठीक है, that has very short range आपका आईओटी यहाँ पे जो रहेगा, शॉर्ट रेंज के लिए क्या इस्तेमाल किया जाएगा, लैन वैन नहीं रहेगा तो आपका क्या बचा, डी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही होगा, शॉर्ट रेंज वायरलेस नेटवर्क इस्तेमाल होता है। अगले क्वेश्चन पे आप अगर फोकस करेंगे तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टीन की अगर यहाँ पे बात करेंगे तो थर्टीन का देखिए आपको यहाँ पे आंसर देख, देखने के लिए मिल जाएगा कि major component of IoT is are. तो मेजर कंपोनेंट आपका क्या हो जाएगा आईओटी का, तो मेजर कंपोनेंट आपका देखिए सेंसर, एक्यूरेटर, स्मार्ट एप्लीकेशंस भी रहेगा, मतलब डी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही होगा, मतलब सारे जो रहेंगे वो आपके मेजर में पाए जाते हैं। मतलब इसके बाद अगला देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टीन के बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की अगर यहाँ पे हम बात करेंगे तो फोर्टीन देखिए क्या पूछ रहे हैं कि इन द आईओटी नेटवर्क, ठीक है, एसएसएच मतलब सिक्योर सेल जो आपका इस्तेमाल किया जाएगा वो क्या है इसमें दरअसल। तो 14 का आपको यहाँ पे डी वाले को मैं यहाँ पे बेहतर मान रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे अगर फायरवॉल अच्छा रहेगा तो सिक्योरिटी आपका बहुत अच्छा बरकरार बना रहेगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर 15 की यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 15 पे हम थोड़ा सा फोकस करें तो फटाफट यहाँ पे देखिए 15 का यहाँ पे मिला the advantage of using function, मतलब फंक्शन के क्या एडवांटेज हैं, तो ये आपका सिंपल चीज़ है, कोड रीयूजेबिलिटी भी होता है, मैनेज यहाँ पे कॉम्प्लेक्स चीज़ों को भी आसानी से मैनेज किया जा सकता है, इसलिए इसका आंसर डी वाला जो रहेगा वो करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 16 का, तो क्वेश्चन नंबर 16 पे हम थोड़ा सा फोकस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या पूछ रहा है, तो आपका क्वेश्चन नंबर 16 का how should the tone of speaker be like, मतलब कोई अगर बातचीत करते हैं तो कैसा होना चाहिए, बातचीत कैसा होना, बहुत ही क्लियर होना चाहिए, मतलब बी वाला ऑप्शन जो होगा वो सही होगा। अगले क्वेश्चन पे यहाँ पे अगर हम फोकस करेंगे क्वेश्चन नंबर 16 के बाद 17, तो 17 पे यहाँ पे देखिए हम फोकस करेंगे क्वेश्चन नंबर 17 जो आपका हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, is the combination of hardware and software to perform a specific task. मतलब क्या हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों मिला के अच्छा टास्क परफॉर्म करेगा वो ए वाला, मतलब आईओटी सिस्टम कहलाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 18। तो क्वेश्चन नंबर 18 पे अगर यहाँ पे हम फोकस करेंगे तो इसमें आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है, what indicate to the reader to purpose of the letter. मतलब कोई भी लेटर अगर पढ़ने से पहले क्या इंडिकेट, मतलब सिंपल चीज़ें सब्जेक्ट अगर मैं पता चल जाएगा तो अंदर क्या लिखा गया वो चीज़ें आपको पता चल जाएगा, मतलब ए वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर अगर मैं 19 की बात करूँ, 19 में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, फटाफट यहाँ पे मिला ये 19 का क्या आपका क्वेश्चन हो जाएगा। तो 19 देखिए, which processor help to carry out floating point calculation. तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा 19 का जो देखने के लिए मिलेगा वो बी वाला ऑप्शन सही होगा, को प्रोसेसर यूज होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम चेक करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 के बाद 20। तो 20 पे हम यहाँ पे फोकस करेंगे। 20 का देखिए, how to research a unique about the company, मतलब किसी कंपनी के अनुसार क्या एक यूनिक, ठीक है, सॉरी मैं यूनिक पढ़ दिया उसको। यहाँ पे देखिए क्या, अनक्वायर अबाउट द कंपनी, मतलब कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी अगर आपको कैसे पता चलेगा, तो सिंपल चीज़ है, website से भी मुझे पता चलेगा कंपनी यहाँ पे डायरेक्शन वगैरह जो है, या एनुअल रिपोर्ट, मतलब ऑल ऑफ एबव इसका आंसर सही हो जाएगा, मतलब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन पे यहाँ पे अगर हम फोकस करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका 21 का जो आपका रहेगा, इस 21 का जो क्वेश्चन रहेगा, दरअसल यहाँ पे 21 का देखिए क्या साइज ऑफ पूछ रहा है, साइज ऑफ एक प्रकार का आपका ऑपरेटर होता है जो आपका क्या वेरिएबल का साइज बताएगा, तो इसका आंसर आपको 8 मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन यहाँ पे चेक करेंगे, यहाँ पे देखिए 21 के बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन 22 की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे हम फटाफट चेक करेंगे 22 का। तो 22 का यहाँ पे देखिए आपको आंसर देखने के लिए मिल रहा है। दरअसल यहाँ पे क्या पूछ रहा है 22 का, which of the following is false about IoT device, इसमें से कौन सा फॉल्स है। तो यहाँ पे सिंपल सी चीज़ है, हम देखते हैं 22 का आपको आंसर यहाँ पे आ, क्या मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको डी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो हम यहाँ पे कम्प्लीटली सेफ नहीं होता है, ठीक है ना, इसलिए यहाँ पे क्या ये थोड़ा सा इसका क्या है सही नहीं है अबाउट, ठीक है। अगला यहाँ पे देखिए 22 के बाद 23 का अगर क्वेश्चन पे यहाँ पे मैं फोकस करूँगा तो 23 का यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका क्या है, व्हाट इज द फीलिंग. तो यहाँ पे सिंपल चीज़ इसमें क्या बोल रहा है ये, तो आपका 23 का अगर मैं यहाँ पे आंसर बताऊँ आपको तो यहाँ पे देखिए बी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही रहेगा, ठीक है। यहाँ पे मीन्स आत्मसम्मान जो रहेगा, सिंपल सी चीज़ें जो सारा टास्क कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। अगला चीज़ यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर हम चेक करेंगे 24 का, तो 24 का देखिए यहाँ पे आपको आंसर देखने के लिए मिलेगा। सिंपल सी चीज़ है जो आपका पीडी से क्वेश्चन उठाया है, तो what type of speaker look looks into the eye of, तो मतलब सिंपल चीज़ अगर कोई बात करता है कॉन्फिडेंसली, मतलब ये कॉन्फिडेंसली हुआ ना अच्छे से, अगर किसी से सामने से आप बात कर रहे हो तो कॉन्फिडेंटली अगर आंख में आंख मिला के बात कर रहे हो तो क्या कॉन्फिडेंसली से, कॉन्फिडेंस से बहुत अच्छे से वो बात कर रहा है। अगला चेक करेंगे 25 का, तो 25 का यहाँ पे देखिए आंसर आपको मिल जाएगा L D R. L D R दरअसल किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो आपको मिल जाएगा ए और सी, मतलब मिला के आपका डी वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही हो जाएगा, ठीक है।
25 के बाद यहाँ पे देखिए 26 क्वेश्चन की अगर यहाँ पे हम बात करेंगे 26 में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे सिंपल चीज़ पूछ रहा है, बहुत ही ईजी है, is a heart of computer system. Heart कौन सा होता है, मतलब यहाँ पे सिस्टम का कौन सा हार्ट रहेगा, यहाँ पे चेक कीजिएगा फटाफट, यहाँ पे आंसर मिलाइए। तो यहाँ पे देखिए आंसर आपका क्या हो जाएगा, प्रोसेसर, डी वाला ऑप्शन। यहाँ पे सीपीयू होना चाहिए, लेकिन वहाँ पे वही समझ लीजिए प्रोसेसर आपका है तो भी आपका आंसर ये सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम चेक करेंगे 27। देखिए 27 पे यहाँ पे हम मिलाते हैं, 27 के यहाँ पे आंसर आपको क्या मिल जाएगा। देखिए allow data processing close to device, यहाँ पे सिंपल सी चीज़ है, कौन सा हो जाएगा 27 का, तो 27 का आपको ए वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही हो जाएगा, एज कंप्यूटिंग, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन चेक करेंगे, यहाँ पे देखिए 28 का, 28 का यहाँ पे क्वेश्चन पे यहाँ पे अगर हम फोकस करेंगे तो टीसीपी, टीसीपी स्टैंड फॉर क्या रहेगा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन आपका, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है, मतलब ए वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए 29 के यहाँ पे अगर क्वेश्चन है, यहाँ पे हम बात करेंगे 29 का, तो 29 के देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और समझदारी वाले यहाँ पे बात करेंगे। अगर यहाँ पे देखिए दरअसल बी प्लस प्लस फिर plus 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 B increment और हो रहा है यहाँ पे ना, इंक्रीमेंट मतलब पोस्ट फिक्स और प्रीफिक्स दोनों दिया हुआ है, तो इसका आंसर दरअसल जो आपका आएगा वो 18 आएगा, 18 आएगा, ठीक है ना, 18 आएगा, लेकिन 18 इसमें दिया नहीं है, तो इसमें से कोई भी आंसर अगर आप लगाते हो तो वो आपका एक तरीके से सही माना जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको सिस्टम को आप रन कराओगे तो आपको 18 देखने के लिए मिल जाएगा। इस प्रकार से जैसे यहाँ पे देखिए 4 ये आपका क्या हो गया, 4 आप यहाँ पे क्या 4 ले लिए, तो यहाँ पे प्री पहले सॉल्व होता है, प्री मतलब पहले यहाँ पे 4 हुआ और ये देखिए यहाँ पे 4 से क्या हुआ 5 हो जाएगा, 5 से क्या हुआ 6 हुआ, ठीक है, और 6 ये भी वैल्यू हो गया, 6 ये भी हो गया, ठीक है, और 6 ये भी हो गया, तो यहाँ पे कितना हो गया 18 वैल्यू आएगा, आर ई एस की वैल्यू 18 आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखो कोई वैल्यू दिया नहीं, इस वजह से इसका रिजल्ट क्या हो जाएगा 18, इसमें से कोई भी लगा दोगे तो भी सही माना जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे चेक कीजिए थर्टी, थर्टी का यहाँ पे देखिए देखने को मिलेगा किस तरीके से हम इफेक्टिव प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। तो भाई यहाँ पे सिंपल चीज़ है, स्टाइल वगैरह भी तो मायने रखता है, लेकिन खासतर इमेज से हम बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। अगर इमेज हमारा बहुत अच्छा है तो हमारा क्या बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए 31 की यहाँ पे अगर बात करेंगे तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि number of element in open I O T architecture, यहाँ पे क्या हो जाएगा सी वन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। 32 की अगर यहाँ पे हम बात करेंगे, अगला क्वेश्चन 32 का, 32 का यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा 32 का, which of the following is the basic function of, यहाँ पे क्या रहेगा टाइमर, यहाँ पे जो 32 का यहाँ पे यूज करेंगे हम वो डी वाला ऑप्शन जो रहेगा सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम चेक करेंगे थर्टी टू के बाद 33, तो 33 पे हम यहाँ पे थोड़ा सा फोकस करेंगे 33 क्वेश्चन पे। तो 33 यहाँ पे देखिए हमारा क्या हो जाएगा, रैम जो पूछ रहे हैं यहाँ पे सिंपल सी चीज़ है, तो क्या हो जाएगा रैम में जो अगर मेमोरी पहले से बना तो स्टैटिक पे आपका जाएगा, स्टैटिक कभी बंद नहीं होगा जब तक प्रोग्राम आपका एग्जीक्यूट कर रहा है, ठीक है। तो इस यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे यहाँ पे हम फोकस करेंगे 34 का।
तो 34 का यहाँ पे चेक कीजिएगा, 34 का यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा 34 का। तो इसमें देखिए क्या आप पूछ रहे हैं, मेजर कैटेगरी ऑफ कम्युनिकेशन, तो स्पीच और राइटिंग आपका जो सही माना जाएगा, मतलब ए वाला ऑप्शन जो रहेगा वो सही होगा। तो फिलहाल अभी के लिए मैं आपको 34 क्वेश्चन का आंसर बता रहा हूँ, आगे का आंसर आपको सेकंड video में मिलेगा। फटाफट उसको सेकंड वीडियो का आप वेट कीजिए और उसको आप तुरंत देखिएगा। आगे मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।